ये रेखी कड़ाही में सूपर डिलिसियस और टेस्टी पिजा बनकर तयार होई है ना तो ये कहीं से जली है और ना ही ये कच्ची है तो फिर चलिए इसको बनाना फटाफट शुरू करते हैं मैं ले रही हूँ दो कप मैदा ये वजन में 300 ग्राम है और इसमें में खमीर के लिए हम डालेंगे हम बेकिंग baking soda भी ले सकते हैं मैं इसमें डाल रही हूँ एक चमच baking soda ये इस तरह के डब्बे में आते हैं लाल डब्बे या फिर पीले डब्बे में ये देखिए अब मैं ले रही हूँ दो चमच refined तेल और refined तेल मैं इसले ले रही हूँ क्योंकि मैदे से बने रोटी चिमरे हो जाते हैं तो इस आटे से मैं पहले pizza base बनाऊंगी और इसमें तेल मिलाने से pizza base soft बनेगा अगर तेल इसमें नहीं डालिएगा तो pizza वाला वो मजा नहीं आएगा और बाद में आपको pizza को तीर तीर कर खाना पड़ेगा इसलिए इसमें तेल जरूर से डालिए अब मैं इसमें मिला रही हूँ एक चमच चीनी और स्वादनुसार नमक दो चमच भढ़कर दही डाल देंगे इसमें अगर आप दही नहीं डाल रहे हैं इसके जग़ए एक चमच बेकिंग सोडा डाल दीजिए और एक चमच बेकिंग पावडर दोनों सोडा आपको डालना है इसमें इन सारी चीजों को अच्छी तरह मिला लेंगे हाथों से और जैसे आटा सानते हैं वैसे ही थोड़ा थोड़ा पानी मिला कर इसको सान लेंगे और ये देखिए आटा को मैंने सान लिया है आप चाहें तो इसको एक से दो घंटे का रेज्ट दीजिए इससे ये आटा डबल हो जाएगा या फिर इसको फॉरण भी बना सकते हैं मैंने इसको दस मिनट का रेज्ट दिया है और ये देखिए ये थोड़ा सा फूल गया है दस मिनट के बाद हम इसको दो हिस्सों में बांट लेंगे और इसकी लोई बना लेंगे मैं आप लोग को एकदम पॉफेक तरीका बता रही हूँ पिज़ा बनाने का वो भी कड़ाही में इसलिए पहले मैं पिज़ा बेस बनाऊंगी उसके बाद मैं पिज़ा बनाऊंगी इसको बेक होने में 8-10 मिनट लग जाते हैं और चीज को मिल्ट होने में 4-5 मिनट पिज़ा को आप कड़ाही में बनाएगा तो ये 15 मिनट में आसानी से बेक हो जाएगी क्योंकि मैंने इसमें दही मिलाया है और बेकिंग पाउडर तो ये आटा खुरदुरा टाइप दिख रहा है तो ये खमीर की निशानी है ये अच्छी तरह खमीर नहीं हो पाया है अगर आप चाहें तो इसको आधा एक घंटा तक रखे तो ये अच्छी तरह खमीर हो जाएगा तो मैंने इसको केवल 10 मिर तक रखा है खमीर होने के लिए और जिस प्लेट में आप इसको बेग करने वाले हैं उस प्लेट को तेल से ग्रीस कर लीजिए तो ये देखिए हमने इसको केवल 10 मेट तक रखा था अब हम इस लोई में थोड़ा सा सुखा आठा डाल कर इसको बेल लेंगे आप जैसा पिज़ा बनाना चाहते हैं मोटा या पतला उस हिसाब से आप इसको बेल लीजिए मैं इसको थोड़ा मोटा ही बेलने वाली हूँ तो ये देखिए पीज़ा बेस को मैंने बेल कर तयार कर लिया है अब इसमें चारो तरफ फॉक से चुभाएंगे ताकि जब भी हम इसको कडाही या फिर अवन में बेक करें तो ये फूले नहीं और जब हम इस पर सॉस लगाएंगे तो ये अंदर तक जाएगा तो ये देखिए ये हो गया है रेडी और मैंने दो पीज़ा बेस को बेल कर तयार कर लिया है और मैंने इसको दस मेर तक ढख कर रखा है ताकि ये हलका सा फूल जाए अब हम लेंगे एक कडाही और इसमें डालेंगे नमक जो सस्ती वाली नमक आती है ना वो आप इसमें इस लेखना नहीं है और इसी नमक से आप जैसे मैं आवन बनाने वाली हूं देसी आवन कड़ाही को तो आप इसी तरह केक भी बना सकते हैं नमक कड़ाही में या फिर पॉर्ट में फैला कर और मैंने इस पर रख दिया एक स्टैंड तो ये काफी बड़ी कड़ाही है तो इसमें उपा रहे थे तो मैंने एक बड़ा सा आटा गुंदने वाला बरतन ले लिया है और इसको 10 मिनट तक हाई फिलेम पर गरम कर लेंगे और 10 मिनट कड़ाही गरम होने के बाद मैंने इसमें डाल दिया है प्लेट जिसमें मैंने पीजा को बेल कर रखा था और ये देखिए मैं मैं इसको 6 मिनट के बाद चेक कर रही हूँ तो ये थोड़ा सा और बेक होगा इसको थोड़ा सा और बेक करेंगे करीब 3-4 मिनट मैं इसको लो फिलेम पर बेक कर रही थी आप चाहें तो 3 मिनट तक हाई फिलेम पर बेक करिए 3-4 मिनट फिर इसको लो फिलेम पर बेक करिए बीच बीच में आप इसको एक से दो बार चेक कर सकते हैं तो ये देखिए हमारा पीजा बेस बेक हो चुका है अब इसको डेकोरेट करेंगे इस पर डालेंगे एक बड़ा चमच पीजा सॉस इसको अच्छी तरह स्पून से फैला ले और मैं इस पर डालने वाली हूँ कुछ वेजी जिसको मैंने काट कर रखा है मैंने लिया है सिमला मिर्च टामाटर और प्याज सब को पेटल्स में काट के मैं इसमें ज़्यादा सबजिया एड नहीं करने वाली हूँ अब मैं इस पर ग्रेट करने लगी हूँ चीज, मैं इस पर बहुत सारा चीज कदुकस करके डाल रही हूँ तो ये देखिए चीज को हमने कदुकस करके पिज़ा बेस पर फैला लिया है और इस पर कटे हुए शिमला मिर्श, टमाटर और प्यास से सजाएंगे आप चाहें तो इसको उबले हुए सुईट कॉर्ण और ओलिफ से इसको सजा सकते है तो ये देखिए इसको मैंने सजा लिया है आप अपने हिसाब से इसको सजा लेजिए और इस पर से भी थोरा सा चीज ग्रेट करेंगे ताकि ये दिखने और खाने दोनों में ही अच्छा लगे आपके पास कोई भी चीज एवेलेबल हो प्रोसेट चीज, मौजरेला चीज या फिर स्लाइस्ट चीज तो आप इसको बना लीजिए मेरे चैनल पे एक और पिज़ा की रेसिपी है मैंने उसको स्लाइस्ट चीज से बनाया था मैं उसका लिंक आई बटन में दे दूंगी आप इस पर थोरा सा ओरिगैनो और चिली फ्लेक्स छिड़केंगे चीज मेल्ट होने तक इसको बेक कर लेंगे वाव ये देखिए सूपर डलीसियस टेस्टी पिज़ा तयार है अगर आपको क्रिस्पी पिज़ा चाहिए तो चीज मेल्ट होने के बाद आप एक नॉन स्टिक तवा पर या फिर कोई भी तवे पर हाइफ लेम पर इसको 2-3 मिर तक पका लीजिए वैसे इसको पकानी की ज़रुवत नहीं है ये आल्मोस्ट पक चुका है बस मैंने इसको क्रिस्पी करने के लिए रखा था और ये देखिए ये एकदम गरबा गरम पिज़ा तयार है अब इसको कट करके सर्व कीजिए अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज इसको लाइक शेयर और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले मिलती हूं इसी तरह की आसान रेसिपी के साथ तब देखे लिए बाबाई एंड टेक कियर मिलती हूं तो लगे वीडियो आपको अच्छी लगे तो और मेरी टेक करना न भूले